अध्याय दो अब मैं सबसे पहले ये आदेश देता हूँ कि विनिती और प्रार्थना और निवेतन और धन्यवाद सब मनुश्यों के लिए किये जाएं राजाओं और सब उचे पदवालों के निम्मे तिश्लिये कि हम विश्राम और चैन के साथ सारी भक्ति और गंभीरता से चीवन बिताएं ये हमारे उध्धार करता परमेश्वर को अच्छा लगता और भाता भी है वो ये चाहता है कि सब मनुश्यों का उध्धार हो और वे सत्त्य को भली भाती पहचान ले क्योंकि परमेश्वर एक ही है और परमेश्वर और मनुश्यों के बीच में भी एक ही बिच्वई है अर्थात मसीही यिशू जो मनुश्य है जिसने अपने आपको सब के छुटारे के दाम में दे दिया ताके उसकी गवाही ठीक समयों पर दी जाए मैं सच कहता हूँ जूट नहीं बोलता के मैं इसी उद्देश्य से प्रचारक और प्रेरित और अन्य जातियों के लिए विश्वास और सत्य का उपदेशक ठहराया गया सो मैं चाहता हूँ के हर जगह पुरुष बिना क्रोध और विवाद के पवित्र हाथों को उठाकर प्रार्थना किया करें वैसे ही स्त्रियां भी संकोच और संयम के साथ सुहावने वस्त्रों से अपने आप को सवारें न के बाल गूथने और सोने और मोतियों और बहुमोल कपड़ों से पर भले कामों से क्योंके परमेश्वर की भक्ति ग्रहन करने वाली स्त्रियों को यही उचित भी है स्त्री को चुपचाप पूरी आधीनता से सीखना चाहिए मैं कहता हूँ कि स्त्री ना उपतेश करे और ना पुरुष पर आग्या चलाए परन्तु चुपचाप रहे क्योंकि आदम पहले उसके बाद हव्वा वनाई कई आदम बहकाया ना गया पर स्त्री बहकाने में आकर अपराधिनी हुई तो भी बच्चे जनने के द्वारा उधार पाएगी जदी वे सैयम सहित विश्वास प्रेम और पवित्रता में स्थे रहे